मैं आपका भारी हूँ मालगुडी के भाई और बहनों कि आज आप सब मेरी ये दो बाते सुनने के लिए इतनी बड़ी संख्या में उपस्थित हैं फिर भी मुझे ये कहते हुए बहुती दुख होता है कि आज हम गुलाम हैं ऐसी गुलामी जो कभी हमारे देश पर शाई न थी इस देश की जनसंख्या तीन हजार तीन सो साट लाख है तारे यूरोप में से रश्या को अलग करो और देखो हमारा देश उतना बड़ा है हजारों मील दूर बसा हुआ इंगलेंड हमारे मदरास प्रेजिदेंसी जितना बड़ा होगा वहां राज कौन करता है सफेद चम्डी वाले गुंडे फिर भी अंग्रेज आदमी को देखते ही हमारा सर जुख जाता है क्यों हम ऐसे नपमसक क्यों बन गए हैं इसलिए कि इन फिरंगी लोगों के अनुशासन ने हमें डला कर भूका रखकर हमारी नम्रता और सभ्यता का फाइदा उठाकर हम पर राज किया है इन अंग्रेजों ने हमारी हिंदुस्तान की किसानों और कारिगरों की क्या हालत बनाई है जरा देखिये तो ठाका में कुम्दा जुलाहों के अंगुठे कात दिये क्यों इसलिए के लैंकाशैर और मैंचसर में बसे हुए इंके कप्डों के मिल बन नहों हो चलो आज हम प से अंग्द किया लेंगे लैंकाशैर और मैंचसर में बना रखका हमनहीं पहनेंगे जुलाहों के जटे हुए एंगुठों का बदला हम लेंगे वीदेशी का प्रणका हम लेंगे हमारे देश में ही बनेवे खड़र के अलावा हम आवर कुछ नहीं पहनेंगे अगर हमें एंग्रेजों को सबक सिकाना है तो सबसे पहले उनकी आर्थिक स्थिरता को नल्च करना होगा अगर हम हिंदुस्तानियों ने अहिम्सा का प्रण लिया है मेरे कपड़े कहां पने हुए है यह तो लैंकाशेर का कपड़ा है तुझे कैसे मालूम तुने क्या पहना है खद्दर माल गुडी में बना हुआ और क्या तुझे लगता है मैं उन लैंकाशेर के गुंडों को एक भी पैसा दूंगा कभी नहीं ए उसका भाशन तुन हमारी आहिमसा का फाइदा उठाने बद्देना आज माल गुडी के सुपत्रा और महान नेता श्री गौरी शेंकर जी को अंग्रेजों ने बंबाई में गिरफतार किया है आज के इस दिन से हम अपना विरोज शुरू करेंगे चलो, हम इन अंग्रे से उनको दिखा दे कि इनका जोर दूम अब हम पर नहीं चलेगा अपने विदेशी कपड़ों को जला दो विदेशी रक्षसों के बनाये हुए कपड़ों को जला दो पात्मगंधेकी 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 ए लड़के तुम चाहते हो हमारा देश हमेशा को लब रहे नहीं कभी नहीं मात्मा गांधी की जाए कवरी शंकर की जाए पर बेटे तुमारी तोपी विदेशी कपड़े की बनी है यां उजे मालूम नहीं था खत दर्की जाए यां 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 तूपी क्या दून रहा हूं मैं तूपी तो आग में जल गई अब टूपी के बीना स्कूल कैसे जाओं पिता जी से पूछू तो अरे कोई इस बच्चे को बाहर के कमरे से हता हो इस घर में हो क्या रहा है सब के सब बह रहे हैं क्या अभी मांगो तूप डांट पड़ेगी तूपी के बिना ही स्कूल जाना होगा माल गुडी के लोगों की ताकत को अंग्रेजों ने अभी तक नहीं पहचाना है अगर माल गुडी का व्योसाय बंद हो गया तो इसका असर इंग्लेंड की अर्थ व्यास्था पर सीधा पड़ेगा देख लेना स्कूलों को बंद कर दो असपता कहां जा रहे हो वह स्कूल आज हमारे नेता को जेल भेज दिया है मालूप नहीं हां आज सारे स्कूल बंद है समझें कि अ कि अ कि अ कि अ कि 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 पांवारित उलाओान का बात मार्वार ग路 ड्रश माऱ्मोष है पांवारित ज ग जिस मार्वार गजया मेरी बास सुनो चांत हो जाओ अपनी अपनी क्रास में बैठ जाओ अगर तुमने मेरा कहा नहीं माना तो कड़ी शिक्षा मिलेगी भारत माता की भायो या देखो यह हर्ताल का दिन है भारत के थिह वे एक और काला दिन आज हमें सही भावनहीं से शोग करना चाहिए इंदल ऑल हिए महात्मा गांधी ने कहा है अगर हमें अपने देश को अंग्रेजों की घुलामी से आजाद करना है तो उसके लिए एक ही रास्ता है वह खीनदा के आजा असहकार्य है पर अंड्रेज उनके इस आदेश का जबना उखाने हैं, उसी अहिंसा का डंडा बना कर हमें महरा जा रहा है, पर आप हम इस गुलामी को नहीं चाहेंगे, हाँ, हम अहिंसा के अलुजाई ज़रूर हैं, पर साथ ही हमें नहीं भूलना चाहिए कि हम शिवाजी महराच और राणा पटाज जच मर्तों के मचग भी है, ऐ शेवीर जिन्होंने इस धर्ती की पवित्रता को बनाए रखने के लिए अपने प्राणों की आहुती देने में तर्भी हिचत नहीं की, आज के दिन हमें, शर्माजी, शर्माजी, आज भी बोर्ड हैस्कोल ले काम जा रहे है, अच्छा, चलो अब महारादी है, इन गौर्नमेंट को मारने को, अब शर्माजी, शर्माजी, भाईयो आप सब यहीं रहिए, शांत रहिए, हम अंदर जाकर प्रिंसिपल से बात करेंगे, चलिए प्रिंसिपल साब, हम यहाँ दंगा फसाद करने नहीं आए हैं, हम सिर्फ इतना चाहते हैं, कि आज के दिन माल गुडी में कोई काम ना हो, हाँ प्रिंसिपल साब, आप तो पड़े लिखे हैं, हमारे नेता जेल में हैं, देश खत्रे में हैं आप लोग किसकी इजादस अंदर आएं, महर बनी करके बाहर निकल जाएं, नहीं तो मुझे पोलिस को बलंगा, क्या, सुला भाईयो, पोलिस की बात करता है मैं तो पोलिस पर ठुकूँगा, भाईयो, इन्हें सबक शिखाना ही होगा, आओ पर भाईयो, पर उट किसकी बात करते से देख़ और रात की परतले उट किसका रख़ हो गाईयो, तो भाईयो, भाईयो, थ initiatives है कि भाईयों शांत हो जाइए इनका दंडी ने मिल चुका है अब हमारा कर्तव्य है कि यहां से शांती पूर्वक चले महात्मा गांधी की कि यहां से शांत हो जाइए इंग्लेंड में बैठे उन सफेज चमडी वालों की जड़े हिलाने के लिए मेरे साथ जोर से कईए अंग्रेजों को हटा देंगे जोर से अंग्रेजों को हटा देंगे अब भारत को आजाद करेंगे चलिये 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 कि यहां साथ गाईए भाईयो मेरे साथ गाईए घुलावों का देश नहीं आड़ा जामारा, जामारा थे एे आड़ा जामारा फेमारा थे पली पैपली प्रॉकुली प्ली चारुपुली ओई दिगा उसाथ डे करे या शाथ शांती सरे हाण के पिता जी आपटी शुपरेंटेंडेंडेंट पळीस देश द्रुई गईका इसे अबे इसी वक्त सवाब्त किया जाए तो महात्मा गांधी की आत्मा गांधी की आरत माता की आई संका की जाए जाए का बंच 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 प्राइब्त आई बंच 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 प्रिकाउ में आप आ कि मुझे मतपर आप मेरे कुछ नहीं किया तुम यहां क्या कर रहे हो कुछ नहीं बंदर कहीं कर बागो यां से तुम आप गर जा कि अब दो कि अब कि यह द्यस्पी कसाई है कसाई क्यों क्या हुआ पचास लोगों को अस्पताल में दाखिल किया है सबकी हालत नाजुक है एक दो लोग तो मर भी गये हैं यह भगवान सुना है स्कूल के बच्चों ने भी काफी गड़बड की स्वामे तुम क्या कर रहे है हरत तालती पिता जी गड़बडी गड़बड किसी ने मेरी टोपी चीनकर उसके तुकड़े तुकड़े कर दिये किसनी चीनली पता नहीं फीर थी कोई गुंडा था क्यों चीनली विदेशी थी ना किसने कहा विदेशी थी खादी भंडार से मैंने कुछ ने किया मैंने उसे ना कहा तो वो मुझे मारने निकला तुम्हारे कोट का कपड़ा और टूपी मैंने एक ही दिन खदर की दुकान से खरी देते अगर कोई कहे कि ये खदर नहीं है तो वो अंधा होगा अंधा लोग कह रहे थे कि वो लैंकशर में बना हुआ कपड़ा नॉंसेंस लोग अपना अपना काम क्यों नहीं संभालते मैं उन विदेश लंगुरों को एक पैसा नहीं दूँगा अपने देश के प्रती अपना करत्वे मुझे मालूम है समझे और तुम बच्चों को राजनीति के जमेले में पढ़ने की क्या ज़रूरत है ऐसे हमारे देश में जमेले कम है क्या एक दो तीन चार अब जो मैं बोल्ट पे लिखूं उसे लिख ढ़लो कल की हरकत के बाद स्कूल आने की हिम्मत कैसे की तुमने अब मैं जिन नड़कों के नाम पढ़ूंगा वो सब बेंच पर खड़े हो जाएं कि विजे कुमार एस सॉम शेखर बीन अगेश रुद्रसवामी डियस पिल्लाई डवल्यस स्वामी नाथन अब एक के बाद एक मुझे बताओ कल तुम कहां थे कल मेरे शर्मे दर्थ था कल डॉक्टर से एक सर्टीफिट ले आना अब बैठ जाओ तुम कल मैं स्कूल आ रहा था किसी ने कह दिया स्कूल बंध है इसलिए मैं वापस चला गया उसने कह दिया और तुमने मान लिया स्कूल आकर देख जाते क्यों नहीं आए ठीक है दो रुपए जुर्माना और टेंडेंस में दस दिन कम काम है और सारा दिन बेंक पर कड़े रहो कि टोहों तो स्वर्मी दादी मरं वे अच्छा अपने पिता-जी से ईक चित्थी ले आना वह तो पहली मरं गये तुम्हरे गौशी कौन है ने उसके मैब रहा गई नधा ने वह दूसरी धादी मां है ठीक है अपने किसी पडोसी से एक चिठी ले आना मेरे पडोसी को पंडा लेखना है यह आता मैं यह दूंद है ठीक है, कल किसी मास्टर को भाँ भेज दूगा मैं सर, सर, वो, वो मेरी पड़सियों को कुछ पता नहीं होगा मेरी दादी गाव में थी, वही मरी कंत्री कुत्ते पंद्रा दन के लिए तुम्हें सस्पेंट किया जाता है निखल जाओ यहां से और तुम, तुम क्यों नहीं आए, मुँ पर ताना लगा है क्या मैं, मैं नहीं आ सका अच्छा, प्योन को बलाओ हुँ तर सर, हेड मास्टर बुला रहे है आगे सर विलाया सर बताओ, कल इस शैतान ने क्या किया खिड़की के काच तोड़ते वे देखा मैंने इसे वो भी मेरी खिड़की के क्या कहना है तुम्हे अराम जादे मार ये मतने ज़र दुटता है शटा, पुटता कधे किदर चुपचप खड़े रहो ये, एक मान आतमी को जेल भेगा है आप अंग्रेजों की गुलम कहते बन तकते हैं गुलमों की गुलम अंग्रेज कुटों की गुलम मुझे आप तो गंदा स्कुल नहीं ते है 10, 11, 12, 12, 11, 12, 12, 12, 12, 13... कुछ अकल आई तुम्हेरे बीटी को कोई फाइदा नहीं उसने तो टाय कर लिया है कि वो स्कूल में कभी नहीं लटेगा यह कैसे चलेगा आठ दिन हुए गदे की तर घर में बैठा है किसी दूसरी स्कूल को नहीं भीज सकते हैं अभी साल के बीच आसान नहीं है लक्षमी कहा है वो स्वामी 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 यहां हो सुनो मैं तुम्हें बोर्ट स्कूल में दाखिल करने की कुशिश करूँगा लेकिन याद रखो मालगुडे में सिर्फ दो स्कूल है अगर वहां जाकर तुमने कोई ऐसी वैसी हरकत की तो फिर भेजने को मालगुडे में और कोई स्कूल नहीं है और मैं तुम्हें यूही घर में बैठने नहीं दूँगा समझे जी पिताजी जिद्धिक गधा ये तो हद्ध हो गई हर शिक्षक समझता है कि उसकी विशे के अलावा हमें पढ़ने के लिए और कुछ ही नहीं इतना हो मख देते हैं उपर से ड्रिल स्काउटिंग फेल कूद हमें सांस लेने को भी वक्त में हां आलबर्ट मिशन में तो कुछ कामी नही अच्छा बच्चू तो अब आलबर्ट मिशन की याद आ रही है है ना हां तुम सब दोस्तों की याद आती है राजम कैसा है अच्छा है पर अभी तक तुझसे नाराज है आज मैंने बुलाय था उससे इंकार कर दिया उसने और शेंकर एक दो मैनों में मार्गुडी छोड़कर चला जाएगा उसके पिता जी का ट्रांसवर हुआ है ना और मतर कैसा है हमेशा की तरह बीमार मैं जानता हूं राजम यहां क्यों नहीं आया उसके पिता जी सरकारी नो करे ना चल छोड़ना आज नहीं तो कल दिमाग थंडा हो जाएगा उसका चल स्वामी चल ट्रेन के साथ दौट लगाते है चल उठ एक दो त्रीर मावी करता है